दोस्तों, फेसबुक की तरफ से कुछ नए अपडेट्स किए गए हैं फेसबुक के प्रोफेशनल डैशबोर्ड में। अगर आपको ये अपडेट्स अभी तक नहीं मिले हैं तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करें और फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लें। उसके बाद आप देखेंगे आगे जो मैं आपको अपडेट्स के बारे में बताने वाला हूं, ये सारे अपडेट्स आपको फेसबुक एप्लीकेशन में प्रोफेशनल डैशबोर्ड में देखने को मिल जाएंगे। ये जो नए अपडेट्स है इसमें कुछ फीचर्स को, कुछ ऑप्शंस को फेसबुक ने प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर ऐड किया है, जिसके बारे में एज ए फेसबुक क्रिएटर आपको पता होना चाहिए। अगर आप फेसबुक पर कंटेंट अपलोड करते हैं, फेसबुक पर आपका पेज है, आप फेसबुक से पैसे कमा रहे हैं, आप फेसबुक से पैसे कमाना चाहते हैं, तो फेसबुक के हर एक अपडेट के बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। तो चलिए सबसे पहले हम फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि फेसबुक ने प्रोफेशनल डैशबोर्ड में क्या नए अपडेट्स किए हैं। तो साइड में हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग को सबसे पहले ऑन कर लेते हैं। अभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। चलिए हम फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। हम फेसबुक एप्लीकेशन को जब ओपन करेंगे दोस्तों, याद रहे आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आपको ये जो नए ऑप्शंस मैं आपको बताने वाला हूं वो देखने को ना मिले। तो फेसबुक एप्लीकेशन ज़रूर से अपडेट कर लें। उसके बाद आप देखेंगे ये हमारा फेसबुक का एक डेमो पेज है, ये मेरा ओरिजिनल पेज नहीं है। ओरिजिनल पेज ये है जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हैं और मेरा ओरिजिनल चैनल यही है जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे स्क्रीन पर मैं चलता हूँ अपने प्रोफाइल में, ये मेरा एक Anand KRV नाम से ये मेरा डेमो पेज है। अब यहाँ पर आने के बाद अगर मैं मैनेज पर टच करूंगा तो आप देखेंगे हमारे सामने ये सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। इसी प्रकार से अगर हम यहाँ पर होम पेज से ही, यानी अपने पेज के होम पेज पर आएंगे, फेसबुक के होम पेज पर, यहाँ राइट साइड में हमारा जो प्रोफाइल फोटो दिखता है हम यहाँ पर टच करेंगे। नीचे हमें प्रोफेशनल डैशबोर्ड का जो ऑप्शन दिखता है, अगर हम यहाँ पे टच करेंगे तो हम आ जाएंगे अपने पेज के प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर। अब दोस्तों यहाँ पर आने के बाद हमें नीचे कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे रीच है और कंटेंट हमने कितना डाला हुआ है। एक्चुअली ये मेरा डेमो पेज है तो इस पर मैं कंटेंट नहीं डालता हूँ, कुछ भी वीडियो अपलोड नहीं करता हूँ। बाकी रिकमेंडेशंस, मोनेटाइजेशन, ये सारे ऑप्शंस हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों अब आप यहाँ पर कुछ नया नोटिस कर रहे हैं, शायद आप लोगों में से कुछ लोगों ने देख लिया होगा, लेकिन जिनको अभी तक समझ में नहीं आया है वो आप देखिए ऊपर हमें प्रोफेशनल डैशबोर्ड लिखा हुआ मिल जाता है, राइट साइड में सेटिंग्स भी मिल जाता है, सेटिंग का ऑप्शन। ये ऑप्शन हमें पहले भी मिलते थे, लेकिन इसके ठीक नीचे आप देखेंगे होम लिखा हुआ है, एनालिटिक्स लिखा हुआ है और आप देखेंगे होम पर हमें होम पेज दिख जाता है जो कि हमें पहले से ही मिलता था। अब यहाँ पर आप देखेंगे कुछ नए ऑप्शंस ऐड किए गए हैं, जैसे पहला ऑप्शन है एनालिटिक्स का। अगर हम यहाँ पे टच करेंगे तो हम अपने पूरे पेज के, अपने पेज का जो पूरा एनालिटिक्स होता है पिछले 28 दिनों का, वो सब कुछ हमें यहीं पर देखने को मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर रीच कितना है, कंटेंट हमने कितना डाला है, इंटरेक्शंस क्या है, हमारे नेट फॉलोअर कितने आए हैं, कितना सेकंड हमारा वीडियो चला हुआ है, 1 मिनट 3 सेकंड कितना चला है, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर मिल जाता है। और हमें यहाँ क्रिएट पोस्ट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। बाकी फॉलोअर्स कितने हैं वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है एनालिटिक्स में, और ये ऑप्शन हमें सबसे ऊपर ही देखने को मिल जाता है।
इसके बाद अगला ऑप्शन यहाँ पर जो अपडेट किया गया है वो है क्रिएशन का। अगर हम क्रिएशन पर टच करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमें रील्स टॉप, जो कि हमें टॉप अभी यूट्यूब पर सॉरी फेसबुक पर जो चल रहा है वो चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके अलावा एकदम बॉटम में आप देखेंगे तो हमें यहीं पर क्रिएट रील और क्रिएट पोस्ट का ऑप्शन डायरेक्टली यहीं से मिल जाता है। और इसके अलावा अगला ऑप्शन है एंगेजमेंट का, जो कि नया ऑप्शन ऐड किया गया है। ये भी हाल ही में अपडेट आया हुआ है, लेकिन सभी लोगों को नहीं मिला है। जिन्होंने अपने फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लिया है उनको ये सारे अपडेट्स, ये जो ऑप्शन है देखने को मिल रहे हैं। एंगेजमेंट का ऑप्शन है अगला। अगला एंगेजमेंट पर जब हम टच करेंगे दोस्तों तो एंगेजमेंट में हमें रिस्पॉन्ड टू कमेंट्स, जो रिसेंट कमेंट होंगे वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, और कितने हमारे सजेस्टेड जो कि कुछ सजेशंस हमें मिलेंगे कि हम इनको फॉलो कर सकते हैं। और यहाँ से हमें क्रिएट पोस्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है। बाकी एंगेजमेंट टूल हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब एंगेजमेंट टूल क्या है, अगर आप यहाँ पर सी आल पर टच करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा एंगेजमेंट टूल, जैसे कि पेज रिकमेंडेशन, मोनेटाइजेशन, जो डिटेल्स होते हैं जो हमें मेन पेज पर मिलते थे वो सारे ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिल जा रहे हैं डायरेक्टली ऊपर एंगेजमेंट पर टच करने पर। बाकी यहाँ पर और भी जैसे पेज एक्सेस है, मॉडरेशन है, इनवाइट फ्रेंड टू फॉलो है, ये सारे ऑप्शन भी देखने को यहीं पर हमें मिल जाते हैं। मतलब हमें सेटिंग्स के अंदर और जाने की जरूरत नहीं है। अगला ऑप्शन हमें मोनेटाइजेशन का भी यहीं पे मिल जाता है। अब मोनेटाइजेशन के बारे में आप लोगों को पता ही है कि मोनेटाइजेशन हमें थोड़ा अंदर जाके मिलता था ये ऑप्शन, या फिर हमें पहले पेज पर नीचे स्क्रॉल करने पर मिलता था, लेकिन अभी हमें टॉप पर भी मिल जाता है। अगर हम यहाँ मोनेटाइजेशन पर टच करेंगे तो आप देखेंगे मोनेटाइजेशन में हमें वो सारे टूल्स मिल जाते हैं जो कि मोनेटाइजेशन में जाने के बाद, सेटिंग्स में जाने के बाद मिलता था। यहाँ पर हमें वो सारे डायरेक्टली मिल जा रहे हैं। यहाँ से हम चेक कर सकते हैं कि हमारा पेज ने कौन से क्राइटेरिया को पूरा किया है। ओवरऑल देखा जाए तो जो नया अपडेट है वो सिंपली प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर जाने के बाद हमें जो कुछ ऑप्शन है यहाँ ऊपर देखने को मिल रहे हैं, जो कि यहाँ पर मिल रहा है। जैसे पहला ऑप्शन मैंने बता दिया है होम, एनालिटिक्स, क्रिएशंस, एंगेजमेंट और मोनेटाइजेशन का। ये सारे अपडेट्स आने के बाद दोस्तों डेफिनेटली हमें अपने पेज के प्रोफेशनल बोर्ड को समझने में और उनको चेक करने में, इनसाइट्स वगैरह देखने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो अगर आपको ये अपडेट अभी तक नहीं मिला है तो सबसे पहले आप फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिएगा प्ले स्टोर से, आपको ये सारे अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कीजिएगा।